Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. आज के इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं how to prepare 10 PPM solution. जी हाँ, ये PPM Solution जो है आप बनाते हैं लेबोरेटरी में। कई सारे स्टूडेंट का सवाल रहता है कि सर हर बार PPM Solution बनाते समय हम डिफरेंट डिफरेंट एमजी जो है एनालाइट लेते हैं, कभी 50 लेते हैं, कभी 20 लेते हैं। तो एक ऐसा फॉर्मूला या फिर ऐसा सेट ऑफ रूल्स जो है वो आप डिस्कस करें या वो बता दीजिए ताकि हर बार जब भी हम PPM Solution बनाएं तो इजी वे में हम PPM Solution बना सकें। तो इसी वीडियो लेक्चर में हम वही डिस्कस करेंगे। सपोज करो कि PPM Solution जो है आपका, हम आज पैरासीटामोल का टेन PPM, अ, 10 PPM का सॉल्यूशन बनाने वाले हैं। ये कोई भी एनालाइट हो सकता है, कोई भी केमिकल कंपाउंड जिसका आप PPM Solution बनाना चाहते हैं वो आप लेके यहाँ पे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं देखिए जैसा आपका फॉर्मूला होता है PPM का, उसी फॉर्मूले के बेस पे मैं आपको एक जो है, अ, बता दूंगा कि भाई इस हिसाब से आपको PPM Solution बनाता है, बनाना है। और ये जो मैं बता रहा हूँ आपको ये इंडस्ट्रियल प्रैक्टिस है ना। यूजुअली जब फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में या किसी पर्सन से आप बात करेंगे तो आपको वही ब-, बताएंगे कि भाई इस हिसाब से हम सॉल्यूशन को इतना एमजी लेते हैं, इतना एमएल वाटर में डाल देते हैं और फटाफट जो कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि उनके पास बाकी काफ़ी सारे जो है काम होते हैं। तो यूजुअली उन्होंने एक अच्छे से ट्रिक वाइज जो है मैं बोल सकता हूँ इसको, अ, बना रखा है कि भाई इतना एमजी लेके इतना करेंगे तो इतना PPM का सॉल्यूशन बनाएंगे और इससे से हमको फर्दर डाइल्यूशन जो है वो करना है। तो देखिए हम इस हिसाब से इस वीडियो लेक्चर में पूरे डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि सर PPM क्या है, है ना। PPM का मतलब होता है कि parts per million. Parts per million इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा कि sir weight of solute divided by solution into ten को पा-, टेन की पावर सिक्स, है ना। Weight of solute divided by solution into ten to power six, है ना, टेन टू पावर सिक्स जो है ये इसका PPM का फॉर्मूला हो जाता है। इसी फॉर्मूले की हेल्प से जो है मैं आपको बताने वाला हूं कि किस हिसाब से हम सॉल्यूशन बनाएंगे 10 PPM का, है ना। चलिए तो नेक्स्ट हम बात करते हैं। सपोज करो कि आज हम बनाने वाले हैं 10 PPM का सॉल्यूशन, ठीक है। तो 10 PPM Solution के लिए सबसे पहले हम स्टॉक सॉल्यूशन बना देते हैं, है ना। स्टॉक सॉल्यूशन बना रहे हैं हम 1000 PPM का। कितने PPM का? 1000 PPM का हम स्टॉक सॉल्यूशन बना रहे हैं। वेट ऑफ सॉल्यूट कितना हो जाएगा कि सर ये मुझे पता नहीं है, एक्स रख देते हैं। सॉल्यूशन कितना है कि सर मैं था-, 100 एम एल जो है वो बनाना चाहता हूँ, मैं 50 एम एल बना रहा हूँ या फिर मैं, अ, 500 एम एल बना रहा हूँ, कितना भी। तो सपोज करो यहाँ पे मैं जो है 100 एम एल जो है वो बना रहा हूँ, अ, मेरा 1000 PPM का सॉल्यूशन इंटू टेन टू पावर सिक्स, ये हमारे फॉर्मूले के हिसाब से हमने यहाँ पे सेट कर दिया। अब ये बात आती है कि सर इसको और मैं अगर सॉल्व करना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ कि 0.1 ग्राम of solute, point one gram of solute in hundred M L of water, या फिर जिस सॉल्वेंट में आप बनाना चाहते हैं। आप पैरासीटामोल का सॉल्यूशन बना रहे हैं, आप इथेनॉल में बना रहे हैं, वाटर में बना रहे हो, किसी में भी बना रहे हो, ठीक है। तो कितना हो गया कि sir point one gram of solute, मतलब यहाँ पे point one gram of X कितना हो गया हमारा, point one gram of solute in hundred M L of water, तो हमारा जो है थाउजेंड पीपीएम का सॉल्यूशन जो है वो प्रिपेयर हो जाएगा। अब यहाँ पे थाउजेंड पीपीएम का सॉल्यूशन तो बन गया, तो इसको मैं और भी ईजी कर सकता हूँ क्या कि सर मैं hundred M G is equal to point one gram of ये हमारा एनालाइट है ना, तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ पॉइंट वन ग्राम को कि sir hundred M G equal to point one gram, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि hundred M G solute, hundred M G solute in hundred M L of water, या फिर जो भी सॉल्यूशन आप ले रहे हैं। तो यहाँ से सिंपली मुझे पता चल गया कि सर मुझे सबसे पहले क्या करना है, थाउजेंड पीपीएम का सॉल्यूशन बनाना है। थाउजेंड पीपीएम का सॉल्यूशन सबसे पहले मुझे बनाना है, किसी का भी स्टॉक सॉल्यूशन मैं बोल सकता हूँ। स्टॉक सॉल्यूशन मुझे कैसे बनाना है कि सर थाउजेंड पीपीएम का सॉल्यूशन मुझे बनाना है, उसके लिए मैं क्या करूँगा कि थाउजेंड पीपीएम का सॉल्यूशन के लिए मैं हंड्रेड एम जी सॉल्यूशन अपना एनालाइट लूँगा, उसको हंड्रेड एम एल ऑफ वाटर में डाल दूंगा, तो मेरे पास थाउजेंड पीपीएम का सॉल्यूशन बन जाएगा। ठीक है, यहाँ से हमारे पास जो है सॉल्यूशन बन गया, और ये मैं आपको ये कॉनिकल फ्लास्क में ड्रॉ करके बता रहा हूँ। ठीक है, ये हमारा बन गया स्टॉक सॉल्यूशन थाउजेंड पीपीएम का। अब इस स्टॉक सॉल्यूशन से फर्दर जो है मैं डाइल्यूशन करूंगा और टेन पीपीएम का सॉल्यूशन बनाऊंगा। कितना? टेन पीपीएम का सॉल्यूशन बनाऊंगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ नहीं सर, देखिए ये आपको इसमें से स्टॉक सॉल्यूशन क्या कौन सा कैसे बना स्टॉक सॉल्यूशन, हंड्रेड एम जी मैंने लिया सॉल्यूट, उसको हंड्रेड एम एल ऑफ वाटर में डाल दिया, ये हम मेरा हंड्रेड एम एल का वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क है। अब आगे क्या करना है कि सर इस हंड्रेड एम एल में से मुझे वन एम एल निकालना है, है ना। वन एम एल मैंने निकाला पिपेट से, और एक नए वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में मुझे ये वन एम एल डाल देना है, और वैसे ही मैंने वन एम एल डाल दिया। अब इसको मुझे जो है क्या करना है, अप टू हंड्रेड एम एल जो है वाटर या जो भी आपका सॉल्वेंट है उससे भर देना है। तो ये जो मेरा न्यू सॉल्यूशन रेडी हो गया है, न्यू सॉल्यूशन जो रेडी हो गया है, ये मेरा टेन पीपीएम का सॉल्यूशन होगा, है ना। कितने पीपीएम का होगा? टेन पीपीएम का सॉल्यूशन जो है वो होगा। तो यूजुअली अगर मैं सिंपली बताऊं आपको, तो आपको क्या करना है कि सर सिंपल सा अगर मैं पैरासीटामोल का बना रहा हूँ या फिर किसी भी सॉल्यूशन का मैं बना रहा हूँ, तो सबसे पहले मुझे ये प्रैक्टिस रखनी है कि मुझे वो सॉल्यूट जो है वो हंड्रेड एम जी लेना है, उसको 100 ml ऑफ वाटर में डाल देना है या फिर जो भी आपका सॉल्वेंट है उसमें डाल देना है। इससे मेरा 1000 ppm का स्टॉक सॉल्यूशन जो है वो प्रिपेयर हो जाएगा। जैसे ही मेरा 1000 ppm का स्टॉक सॉल्यूशन प्रिपेयर हो गया, अब इस स्टॉक सॉल्यूशन से मुझे 1 ml लेना है और 100 ml वाटर में डाल देना है या फिर जो भी सॉल्वेंट है, जिससे कि मेरा 10 ppm का सॉल्यूशन जो है, है ना, 10 ppm का सॉल्यूशन जो है वो रेडी हो जाएगा, वो प्रिपेयर हो जाएगा। अब सर इससे मैं आगे 20 ppm का भी बना सकता हूँ क्या? बिल्कुल आप 20 ppm का भी बना सकते हैं। कैसे बनाना है कि सर इसी स्टॉक सॉल्यूशन से, किससे, इस स्टॉक सॉल्यूशन से मुझे क्या करना है कि 2 ml लेना है, है ना, 2 ml ले लिया और 100 ml ऑफ वाटर में डाल दिया, इंटू 1000 स्टॉक से लिया, तो मेरा ये 20 ppm का सॉल्यूशन जो है वो भी प्रिपेयर हो गया। ठीक है, तो 1 ml लेके 100 में किया तो 10 ppm का बन गया, 2 लेके 20 में किया तो 20 ppm का हो गया। तो इस हिसाब से ये आप जो है याद रख सकते हो कि सर बहुत ही इजीली हमें समझ में आ गया। अब कभी भी हम ppm का सॉल्यूशन जब भी बनाना चाहेंगे तो एक इजी वे में हम बना सकते हैं। किस हिसाब से कि सर मुझे कुछ नहीं करना है, सबसे पहले मुझे जिस सॉल्यूशन का PPM solution बनाना है उसका स्टॉक सॉल्यूशन मुझे बनाना है। स्टॉक सॉल्यूशन कैसे बनाना है, 100 mg सॉल्यूट ले लूँगा और 100 ml वाटर में डाल दूंगा, जिससे कि मेरा 1000 ppm का सॉल्यूशन जो है वो बन जाएगा। 1000 ppm का सॉल्यूशन बन गया, 1000 ppm का सॉल्यूशन। अब मुझे क्या करना है कि सर इस 1000 ppm के सॉल्यूशन से मुझे फर्दर जो डाइल्यूशन करना है, 1 ml लेके मैं 100 ml में कर दूंगा तो मेरा क्या बन जाएगा यहाँ पे ये वाला, ये मेरा सर 10 ppm का सॉल्यूशन जो है वो बन जाएगा। अगर इसी स्टॉक से मैं क्या करूँगा, 2 ml लेके 20 ml में कर दूंगा या सॉरी 100 ml में कर दूंगा, वो जो, जो भी आपका सॉल्यूशन है, वाटर है या जो भी है, ये बन जाएगा आपका 20 ppm का सॉल्यूशन। ऐसे फर्दर डाइल्यूशन करके आप जो भी सॉल्यूशन बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। बस एक आप यह चीज़ ध्यान रखना कि स्टॉक हमें जो है वो 1000 ppm का बनाना है, उससे फर्दर हम डाइल्यूशन जैसे करते जाएंगे वैसे वैसे सॉल्यूशन आपके प्रिपेयर होते जाएंगे। चलिए, तो कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में, और PPM solution बनाने से रिगार्डिंग कोई भी कंफ्यूजन है, कुछ भी डाउट है आपका तो ज़रूर पूछें, मैं आपके आंसर और एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूर कोशिश करता हूँ। चलिए, तो thank you so much for watching, keep watching and please subscribe my channel. Thank you so much.